हेलो दोस्तों, मैं Divya Mishra और दोस्तों मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी क्योंकि आपने सैनिटाइज़र वाला वीडियो देखा और काफ़ी सराहा है और आप घर पे इस तरह से होममेड हैंड सैनिटाइज़र बना रहे हैं और काला बाजारी को रोकने में भी काफ़ी आप हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब डिमांड नहीं रहेगी मार्केट में किसी चीज़ तो ऑटोमेटिकली उसकी प्राइस डाउन हो जाती है और काला बाजारी रुक जाती है। तो दोस्तों आप सभी का इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी कड़ी में मैं आज आप सभी के लिए एक ऐसी चाय लेकर के आई हूँ जिस चाय को पीने से आप किसी भी तरह के वायरस से और किसी भी तरह के इलनेस से बच सकते हैं। तो दोस्तों आज की ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये आप सभी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। दोस्तों जब हमारे बॉडी का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है तो हम किसी भी तरह के वायरस से लड़ सकते हैं, चाहे कितना भी बड़ा वायरस क्यों ना हो। वो हमारा इम्यून सिस्टम हमारी बॉडी में एक ऐसी दीवार होती है जो किसी भी तरह के वायरस से लड़ने में सक्षम होती है। तो इस इम्यून सिस्टम को हमें घर बैठे कैसे बढ़ाना है, इसके लिए ये वीडियो ज़रूर देखिए। दोस्तों इक्कीस दिन का lockdown है और जिसमें से कि ग्यारह दिन बीत चुके हैं। तो दोस्तों आप ऐसे ही घर पे रहिए, सेफ रहिए और आप घर बैठे ही अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाइए। दोस्तों ये जो चाय है ये सिर्फ आपके इम्यून सिस्टम को ही मजबूत नहीं करेगी, बल्कि अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो भी आप इससे WeightLoss करने में बहुत ही हेल्प पा सकते हैं। ये एक जरिया होगा, एक माध्यम होगा जिससे कि आप अपने वेट को कम कर सकते हैं। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद चाय है जो कि आपकी इम्यून सिस्टम के साथ साथ आपके वेट को भी कम करेगी। तो चलिए देखते हैं कि इस चाय को कैसे बनाना है और इसका इस्तेमाल हमें कैसे करना है। दोस्तों सबसे पहले हम एक पॉट लेंगे, यानी कि एक कोई भी बर्तन लीजिए और उसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी। और देखिए एक गिलास मैंने पानी डाला है, एक गिलास पानी आप डालिए। और इसमें जो अपना अगला इंग्रेडिएंट है, यानी कि अगली जो चीज़ें हैं वो इसमें डाल लेते हैं। तो इसमें जो सबसे पहले ज़रूरी चीज़ है दोस्तों वो हम डाल रहे हैं हल्दी। किसी भी अच्छी क्वालिटी का हल्दी लें आप, अच्छा ब्रांड अगर पिसा हुआ ले रहे हैं तो बहुत अच्छा ब्रांड का होना चाहिए, और नहीं तो आप कच्ची हल्दी ले करके और उसे भी अच्छे से कट करके और छोटे छोटे पीसेज में आप उसको भी डाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको पाउडर ही डालना है। अगली चीज़ है दोस्तों अजवाइन। दोस्तों हल्दी और अजवाइन दोनों ही डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत ही स्ट्रांग बनाती है, बहुत ही अच्छा करती हैं। और ये हल्दी जो है ये चर्बी को घटाने में ये बहुत ही ज़्यादा मददगार होता है।
दोस्तों ये सभी चीज़ें हमें एक एक चम्मच लेनी है, अजवाइन एंड हल्दी, एंड बड़ा स्पून नहीं छोटा स्पून हल्दी डाल रहे हैं हम। और इसके बाद हम ले रहे हैं अदरक का टुकड़ा, एक अदरक का टुकड़ा हम लेंगे या एक चम्मच समझ लीजिए, एक चम्मच अदरक। और इसके बाद हम डाल रहे हैं दोस्तों काली मिर्च। दोस्तों ये जो अदरक है ये आपके पेट संबंधी सभी रोगों को दूर करता है, जैसे कि डायरिया हो गया और भी जितनी प्रॉब्लम्स होती हैं वो दूर करता है। और अगर आपको मसल्स पेन है तो उसे भी ये दूर करेगा।
दोस्तों जब भी हम हल्दी वाला चाय बनाएं तो उसके साथ ये काली मिर्च डालना बहुत ज़रूरी होता है। अगर काली मिर्च आप डालते हैं तो जो भी हल्दी के गुण हैं वो सभी गुण आपको मिल जाते हैं। दोस्तों अगर काली मिर्च हल्दी के साथ मिला करके अगर हम पीते हैं तो ये बड़े से बड़े रोगों को दूर करने में सक्षम है, जैसे कि कैंसर जैसे रोग भी। तो इसलिए जब भी आप हल्दी वाला चाय बनाएं तो काली मिर्च और ये सब चीज़ें ज़रूर मिला के एक साथ बनाएं, ताकि आपको बाकी चीज़ों का बेनिफिट्स जो है वो हल्दी में आ जाए और हल्दी के सारे गुण भी अच्छे से आपको मिल सके। दोस्तों अब ये हमारी चाय उबलने लगी है और उबलने लगी है तो इसमें हम एक और चीज़ डालने वाले हैं और वो है कढ़ी पत्ता लीव्स। तो मेरे पास है दोस्तों ड्राई कढ़ी पत्ता लीव्स।
आपको फ्रेश कड़ी पत्ता लीव्स मिल जाए दोस्तों तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं मिलता है तो इस तरह से ड्राई वाले अगर आप रखें तो डाल सकते हैं। इसके बाद मैं डाल रही हूँ चुटकी भर नमक टेस्ट के अनुसार, और नमक डालना ज़रूरी नहीं है अगर आप WeightLoss कर रहे हैं तो, लेकिन जो लोग नहीं पी सकते हैं येलो टी विदाउट सॉल्ट और इस तरह से, तो आप ब्लैक सॉल्ट इसमें डाल सकते हैं टेस्ट के लिए। ब्लैक सॉल्ट नुकसान भी नहीं करता है दोस्तों। दोस्तों ये जो कढ़ी पत्ता है ये वज़न घटाने में बहुत फ़ायदा करता है और ये डायरिया से भी बचाता है, दिल का बहुत अच्छे से ये जो कोलेस्ट्रॉल है उसको कंट्रोल करता है, जिससे आपका हार्ट भी यानी कि दिल भी बहुत अच्छा रहता है और ये काफ़ी सारे संक्रमण से भी बचाता है। इसलिए आप इसमें कढ़ी पत्ता भी ज़रूर डालें। जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं अगर वो सारी चीज़ें डालते हैं तो इसका बहुत ही अच्छा आपको बेनिफिट मिलने वाला है। दोस्तों इसको हम फिर से उबाल लेते हैं और फिर से दो से तीन मिनट फिर से उबालेंगे और ये हमारी चाय अच्छे से पक जानी चाहिए। और इसके बाद इसमें हम दोस्तों डालेंगे नींबू, क्योंकि अब हम गैस को बंद करेंगे इसलिए अब ये लास्ट स्टेप है इसका। तो अब हम इसमें एक पूरा नींबू आपको इसमें डाल लेना है, अच्छे से उसका रस निकाल लेना है इस चाय में। तो ये हमने सारा नींबू निचोड़ लिया। और दोस्तों विटामिन सी होता है नींबू में भरपूर भरा हुआ होता है, तो ये आपकी इम्यून सिस्टम को काफ़ी मजबूत करता है। तो इम्यूनिटी पावर को अगर आपको बढ़ाना है तो विटामिन सी लेना बहुत ज़रूरी है, इसलिए इसमें हम विटामिन सी भी ऐड कर रहे हैं जो है हमारा नींबू।
तो ये दोस्तों अब हमने गैस को बंद कर दिया, हमारी चाय बन करके रेडी हो गई है। अब चलिए इसे हम छान लेते हैं कप में। दोस्तों ये जो चाय है, ये चाय अगर आप चाहें, जैसे कि मैंने इसमें ब्लैक सॉल्ट यानी कि काला नमक का यूज किया है, तो आप उसकी जगह जब आप इसको छानें तो छानने के बाद इसमें आप शहद भी डाल सकते हैं ताकि ये मिठास इसमें आ जाए, और शहद के साथ भी आप इसे ले सकते हैं। तो ये टोटली आपकी चॉइस है कि आप इसको शहद के साथ लेना पसंद करेंगे या ब्लैक सॉल्ट के साथ। तो जो भी आपको पसंद हो वो इसमें आप डाल के इसे आप ले सकते हैं। अब बता देती हूँ दोस्तों कि इसे आपको पीना कैसे है। आपको इसे लेना है सुबह में, और सुबह मतलब खाली पेट, बिल्कुल ब्रश करने के बाद खाली पेट आपको इसको पीना है, और रात को लेना है सोने से पहले।
तो दोस्तों लीजिए, ये हमारी चाय रेडी है पीने के लिए और मैं अपनी चाय पीती हूँ। तब तक आप भी अपनी चाय को बना लीजिए और इसी तरह से पीजिए और अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाइए, अपने वेट को लॉस करिए। घर बैठे बैठे ये जो आपको मौका मिला है WeightLoss करने के लिए, और आप इसमें अपनी सेहत को बहुत ही अच्छा बना सकते हैं। तो आप अपनी सेहत को अच्छा बनाइए ताकि आप किसी भी तरह के वायरस से लड़ सकें। गाइस वीडियो पसंद आई हो तो जल्दी से इसे लाइक कर दीजिएगा और इसे शेयर करिएगा ज़रूर, ताकि दूसरों को भी इसका बेनिफिट्स मिल सके। और जो भी न्यू व्यूवर्स हैं जो फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन होगा उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। So next time new video के साथ फिर मिलेंगे गाइस, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, इस समय का सही सदुपयोग करें अपने आप को स्वस्थ रखने में। Till then guys, bye bye, take care, bye.